फ्रेंड्स, आज मैं आपके साथ Facebook Reels Affiliate Marketing का कंप्लीट कोर्स शेयर करने वाला हूं। दोस्तों, Facebook ने हाल ही में अपना एक न्यू फीचर लॉन्च किया है जिसका नाम है Facebook Reels. एंड दोस्तों, यह feature same to same Instagram reels की तरह है। जिस प्रकार से आप इंस्टाग्राम रील्स के ऊपर वर्क करते हैं, आपको Facebook Reels के ऊपर भी सेम उसी प्रकार से वर्क करना है। एंड इस फीचर की सबसे खास बात यह है कि इसको अभी अभी लॉन्च किया गया है, जिसकी वजह से इसकी रीच यूट्यूब शॉर्ट्स हुआ या आपका इंस्टाग्राम रील हुआ, इनसे काफी ज्यादा है। अगर आप इसके ऊपर कंसिस्टेंटली वर्क करते हैं और रेगुलर इसके ऊपर वीडियो अपलोड करते हैं तो आपको बहुत ज्यादा बेनिफिट हो सकता है। अगर आपकी एक भी वीडियो यहां पर वायरल हो गई तो डेफिनेटली आपको उससे काफी ज्यादा बेनिफिट होगा, आपकी बहुत ज्यादा सेल हो सकती है और आपको थाउजेंड डॉलर तक की अर्निंग भी हो सकती है। तो अगर आप पूरे प्रोसेस को समझना चाहते हैं कि किस प्रकार से आपको Facebook Reels के ऊपर काम करना है, किस प्रकार से आपको इसके ऊपर प्रोडक्ट सेलेक्ट करना है, फेसबुक के ऊपर कौन से प्रोडक्ट वर्क करते हैं, किस प्रकार से आपको अपनी वीडियो एडिट करनी है और किस प्रकार से वीडियो अपलोड करनी है और किस प्रकार से उसको वायरल करना है, तो आज की वीडियो को आपको लास्ट तक देखना है ताकि आप एक भी प्रोसेस को मिस ना कर पाए। तो चलिए दोस्तों, वीडियो स्टार्ट करते हैं। फ्रेंड्स, आप Facebook Reels से एफिलिएट मार्केटिंग करना चाहते हैं, आप Facebook Reels से अर्निंग करना चाहते हैं, तो इस केस में आपके पास तीन चीजों का होना बहुत ज्यादा जरूरी है। पहला, आपके पास एक एफिलिएट प्रोडक्ट होना चाहिए। दूसरा, आपके पास उस प्रोडक्ट से रिलेटेड वीडियो होनी चाहिए। तीसरा, आपके पास फेसबुक के ऊपर अकाउंट चाहिए। अगर आपका फेसबुक के ऊपर अकाउंट नहीं है तो आप पहले फेसबुक के ऊपर अकाउंट क्रिएट करें, देन उसके बाद आपको एफिलिएट मार्केटिंग स्टार्ट करनी है। पहले हम पहले वाले पॉइंट की बात करते हैं कि आपके पास एक एफिलिएट प्रोडक्ट होना चाहिए। तो दोस्तों, एफिलिएट प्रोडक्ट को चूज करने से पहले आपको यह डिसाइड करना होगा कि आप फेसबुक के ऊपर किस टाइप के प्रोडक्ट को प्रमोट करना चाहते हैं, और उससे पहले भी आपको यह चीज सीखनी होगी कि Facebook Reels के ऊपर किस टाइप के प्रोडक्ट वर्क करते हैं। तो गाइस, इसका मैं आपको सिंपल सा आंसर देता हूं। दोस्तों, फेसबुक के ऊपर मंथली कितने विजिटर्स आते हैं? 22 बिलियन, जो कि क्या होते हैं, मिक्स विजिटर्स होते हैं। इसका मतलब क्या है, आपको फेसबुक के ऊपर हेल्थ के विजिटर्स भी मिल जाएंगे, आपको इसके ऊपर स्पिरिचुअलिटी के विजिटर्स भी मिल जाएंगे, आपको इसके ऊपर डॉग के विजिटर भी मिल जाएंगे, आपको इसके ऊपर रिलेशनशिप के विजिटर भी मिल जाएंगे। इसका मतलब क्या है, आप फेसबुक के ऊपर किसी भी टाइप के प्रोडक्ट को प्रमोट करो, आपको यहां से सेल मिल सकती है। परंतु इसको भी करने का आपका एक बहुत ही अलग तरीका है। आपको क्या करना है, Facebook Reels के ऊपर वीडियो अपलोड करनी है। परंतु जब आप Facebook Reels के ऊपर वीडियो अपलोड करना स्टार्ट करें तो उस समय आपको एक बात का बहुत ज्यादा ध्यान देना है कि आपको एक ही नीश को पकड़ना है, क्योंकि फेसबुक के ऊपर क्या है, मिक्स ऑडियंस है। परंतु आपको क्या करना है, अपने मिक्स ऑडियंस नहीं बनानी है। आपको क्या करना है, एक नीश को पकड़ना है और उसी नीश के अकॉर्डिंग आपको वीडियो डालते रहना है। जैसे कि सपोज करो आपने हेल्थ की नीश को पकड़ लिया और हेल्थ से रिलेटेड अगर आप वीडियो डालेंगे तो आपके पास कैसे फॉलोअर्स आएंगे, हेल्थ से रिलेटेड फॉलोअर्स आएंगे। तो हम क्या करेंगे, जो Facebook के ऊपर मिक्स ऑडियंस है उसके अंदर से अपनी निश की ऑडियंस को निकाल लेंगे। उसको निकालने का तरीका क्या है, हम क्या करेंगे, एक ही निश को पकड़ेंगे और उसी के अकॉर्डिंग क्या करेंगे, Facebook Reels के ऊपर वीडियो अपलोड करना स्टार्ट करेंगे। और जैसे कि मैंने आपको पहले बताया, Facebook रील की रीच ओपन हुई पड़ी है, जिसकी वजह से अगर आप अपनी वीडियोस को अपलोड करते हैं और आपकी वीडियो एक भी वायरल हो जाती है तो आपके पास बहुत सारे फॉलोअर्स आ जाएंगे। अगर आपके पास बहुत सारे फॉलोअर्स आ जाएंगे, जब आपके पास एक ही नीश के फॉलोअर्स आएंगे तो आपके पास एक टारगेट ऑडियंस बेस बन जाएगा। और आपके पास अगर एक बार टारगेट ऑडियंस बेस बन गया तो आप इन फ्यूचर उनको अन्य प्रोडक्ट भी प्रमोट कर सकते हैं। परंतु अगर आप Facebook Reels के ऊपर मिक्स वीडियो को अपलोड करते हैं, जैसे एक दिन आपने डिजिटल मार्केटिंग की वीडियो अपलोड कर दी, दूसरे दिन डॉग की वीडियो को अपलोड कर दिया, तीसरे दिन हेल्थ की वीडियो को अपलोड कर दिया, चौथे दिन स्पिरिचुअलिटी की वीडियो को अपलोड कर दिया, तो अब आपके पास क्या मिक्स फॉलोअर्स आ जाएंगे। अगर आपके पास मिक्स फॉलोअर्स आ जाएंगे तो वो किसी भी बेनिफिट के नहीं होते हैं, क्योंकि आप उनको अपने प्रोडक्ट सेल नहीं कर सकते हैं। तो इसलिए हमेशा आपको क्या करना है, एक ही नीश को पकड़ना है और उसी के अकॉर्डिंग आपको वीडियोस को अपलोड करना है, ताकि आपके पास टारगेट ऑडियंस बेस आए। अगर आपके पास टारगेट ऑडियंस बेस आएगा तभी आप उनसे सेल जनरेट कर सकते हैं। फ्रेंड्स, अब आपको समझ में आ चुका होगा कि Facebook Reels के ऊपर किस टाइप की नीश वर्क करती है और किस टाइप से आपको अपना प्रोडक्ट सेलेक्ट करना है। और आज की वीडियो के लिए मैं एक डॉग के प्रोडक्ट को चूज कर रहा हूं ताकि मैं आपको समझा पाऊं कि आपको किस तरीके से Facebook Reels के ऊपर एफिलिएट मार्केटिंग करनी है। तो फ्रेंड्स, अब हमारा आता है स्टेप नंबर टू। स्टेप नंबर टू में हमें क्या करना है, अपनी वीडियोस को डाउनलोड करना है। पहले हमें क्या चाहिए, अपने प्रोडक्ट से रिलेटेड वीडियोस चाहिए, उसके बाद हमें उनको डाउनलोड भी करना है। तो प्रोडक्ट से रिलेटेड वीडियोस को निकालने के लिए मैं मेनली तीन चीजों का यूज करता हूं। पहला मैं यूज करता हूं इंस्टाग्राम का, एक पिक्सल्स का, एक यूट्यूब का। इसके अलावा बहुत सारे प्लेटफॉर्म्स है, आप वहां से भी क्या कर सकते हो, अपने प्रोडक्ट से रिलेटेड वीडियोस को डाउनलोड कर सकते हो। तो पहले आपको इंस्टाग्राम से कैसे वीडियो को डाउनलोड करना है इसका प्रोसेस मैं आपको बताता हूं। तो आपको क्या करना है, इंस्टाग्राम को ओपन कर लेना है और सर्च में आपको टाइप कर देना है क्यूट डॉग वीडियो या किसी भी जो भी आप जिस भी नीश के ऊपर आप वर्क कर रहे हैं उससे रिलेटेड आपको यहाँ पर कीवर्ड लिख देना है। जैसे मैं क्या कर रहा हूँ, यहाँ पर क्यूट डॉग की वीडियोस को निकालना चाहता हूँ, तो मैंने यहाँ पर क्या टाइप कर दिया, क्यूट डॉग। तो मेरे पास बहुत सारे चैनल्स आ जाएंगे, मैं उन चैनल को ओपन करूंगा, उसके बाद मेरे सामने बहुत सारी वीडियोस आ जाएंगे। ओके, ये काम हो चुका। उसके बाद मैं क्या करूंगा, यहाँ पर राइट क्लिक करूंगा। राइट क्लिक करने के बाद कॉपी लिंक एड्रेस के ऊपर क्लिक कर दूंगा, तो मेरे पास क्या हो जाएगा, इसका जो लिंक एड्रेस है वो कॉपी हो जाएगा। उसके बाद मुझे इंटरनेट के ऊपर जाना है, वहां पर बहुत सारी वेबसाइट्स होती है जहां से आप इस वीडियो को डाउनलोड कर सकते हैं, आसानी से हो जाती है। ठीक है, नंबर टू क्या आता है हमारे पास, फेस सॉरी यूट्यूब। यूट्यूब के अंदर भी आपको क्या करना है, सर्च के ऊपर टाइप करना है क्यूट डॉग्स, आपके पास क्या आ जाएंगी, लॉन्ग वीडियोस आ जाएंगी, शॉर्ट वीडियोस आ जाएंगी, हर टाइप की वीडियो आपके सामने आ जाएगी। अब आपको क्या करना है, यहाँ पर भी सेम करना है, यहाँ पर आपको राइट क्लिक करना है और कॉपी लिंक एड्रेस इसके ऊपर क्लिक कर देना है। और उसके बाद आपको इंटरनेट के ऊपर जाना है, वहां पर आपको बहुत सारी वेबसाइट्स मिल जाएंगी जहां से आप क्या कर सकते हो, यूट्यूब की वीडियो को डाउनलोड कर सकते हो। उसके बाद आपको उसको एडिट करना है, जो भी पार्ट आपको अच्छा लगे उसको एडिट कर लो और उसके बाद आप उसको Facebook Reels के ऊपर अपलोड कर दो। और तीसरा तरीका क्या है हमारे पास, पिक्सल। ये तरीका मुझे सबसे बेस्ट लगता है। सबसे बेस्ट इसलिए लगता है क्योंकि इसके अंदर आप किसी भी वीडियो को डाउनलोड करते हो ना, तो ना उसके ऊपर कोई कॉपीराइट स्ट्राइक का डर होता है, ना ही उसके रिमूव होने का डर होता है। तो मैं आपको रिकमेंड करूंगा आप इन दोनों तरीकों के ऊपर ना जाकर आप किसके ऊपर जाएं, पिक्सल्स के ऊपर जाएं, क्योंकि इसके ऊपर क्या होता है, बिल्कुल जेन्युइन वीडियोस होती है। अगर आप इसकी वीडियोस को यूज करते हैं तो आप बेफिक्र होकर इसकी किसी कितनी भी वीडियो को आप यूज कर सकते हैं, आपको किसी भी प्रकार का इश्यू नहीं होगा। तो इसके ऊपर से वीडियो डाउनलोड करने के लिए आपको क्या करना है, सबसे पहले आपको टाइप करना है यहाँ पर क्यूट डॉग, देन एंटर पे क्लिक कर देना है, ठीक है। क्यूट डॉग्स करा, एंटर पे क्लिक किया, ओके। फिर आपको वीडियोस को सेलेक्ट कर लेना है यहाँ पर, ठीक है। इसके बाद हमें क्या करना है, वीडियोस को सेलेक्ट करना है। तो वीडियोस को सेलेक्ट करेंगे तो आपके पास बहुत सारी वीडियोस आ जाएंगे। जैसे आपके पास ये सारी वीडियोस है। अब आपको क्या करना है, किसी भी एक वीडियो के ऊपर क्लिक करना है और यहाँ पर आपको लिखा मिलेगा ऑप्शन फ्री डाउनलोड, ठीक है। यहाँ पर आपको क्या करना है, जितना भी आपको साइज चाहिए, जैसे मेरे को चाहिए ये वाला साइज, तो इस पर क्लिक करेंगे और फ्री डाउनलोड के ऊपर क्लिक कर देंगे। तो कुछ सेकंड में क्या होगी, मेरी वीडियो यहाँ पर डाउनलोड हो जाएगी। वीडियो डाउनलोड होने के बाद अगर आप इसको एडिट करना चाहते हैं तो उस केस में हम क्या करेंगे, कैनवा का यूज करेंगे। तो मैं यहाँ पर क्या टाइप कर देता हूँ, कैनवा, ठीक है, और इसको ओपन कर लेता हूँ। कैनवा को ओपन करने के बाद हम क्या करेंगे, छोटी मोटी एडिटिंग कर देंगे अपनी वीडियो के अंदर, ताकि मेरी वीडियो क्या हो जाए, थोड़ी सी अट्रैक्टिव हो जाए। तो मैंने क्या टाइप कर दिया, कैनवा। अब कुछ सेकंड में कैनवा ओपन हो जाएगा। फिर कैसे आपको वीडियो को एडिट करना है उसका प्रोसेस मैं आपको बताता हूँ। अब हम होम के ऊपर जाएंगे। होम के ऊपर जाने के बाद मैं क्या करूंगा, Facebook के अकॉर्डिंग यहाँ पर क्या लूंगा, साइज लूंगा। तो मैं यहाँ पर क्या देखता हूँ, वीडियो, इस पर क्लिक कर देता हूँ और उसके बाद हम देखते हैं किस किस टाइप की वीडियो मुझे यहाँ पर मिल रही है। यहाँ पर मिल रही है मुझे Facebook वीडियो, मैं इसके ऊपर क्लिक कर दूंगा, ठीक है। इसके ऊपर क्लिक करेंगे तो अब हमारी एडिटिंग किसके अंदर होगी, Facebook वीडियो के अंदर। इसका मतलब क्या है, जो भी Facebook Reels का स्टैंडर्ड होगा उसी टाइप का मुझे यहाँ पर फॉर्मेट मिलेगा। मुझे क्या करना है, यहाँ पर अपनी वीडियो को पुट करना है और छोटी मोटी उसकी एडिटिंग कर देनी है। तो यहाँ पर नो थैंक्स के ऊपर क्लिक कर देते हैं, ठीक है। उसके बाद मैं क्या करूंगा, अपलोड्स के ऊपर क्लिक करूंगा, देन अपलोड मीडिया के ऊपर क्लिक करेंगे और इस वाली वीडियो को यहाँ पर अपलोड कर लेंगे, ठीक है। तो कुछ सेकंड में मेरी वीडियो भी यहाँ पर क्या हो जाएगी, अपलोड हो जाएगी। तो जैसे मेरी वीडियो यहाँ पर अपलोड होती है तो मैं क्या करूंगा, इसके ऊपर क्लिक कर दूंगा, ठीक है, और इसको मैं यहाँ पर क्लोज कर देता हूँ एंड इसको मैं क्या कर दूंगा, अपने अनुसार यहाँ पर एडजस्ट कर दूंगा। जैसे मैं इसको यहाँ पर क्या कर देता हूँ, थोड़ा सा फिट लाने की कोशिश करता हूँ ताकि फिट हो जाए और अपनी वीडियो यहाँ पर क्या हो जाए, अच्छी लगे थोड़ा सा, ठीक है। अरे थोड़ा छोटा हो गया तो ठीक है। तो मेरी वीडियो क्या हो चुकी है, यहाँ पर फिट हो चुकी है, ठीक ठीक है। अगर आप इस सफेद वाले बैकग्राउंड को रखना चाहते हो तो बैकग्राउंड को रख सकते हैं, नहीं तो आप क्या करें यहाँ पर आ, आप जाइए बैकग्राउंड के ऊपर, कलर रख दे कोई भी। जैसे मैं यहाँ पर रख देता हूँ ये वाला कलर, तो ये कलर ऐसा चेंज हो गया। व्हाइट रखना है व्हाइट रखो, रेड रखना है रेड रखो, और टेम्पलेट यूज करना है तो टेम्पलेट यूज कर लो, ठीक है। तो इस प्रकार आप क्या कर पाओगे, यहाँ पर अपनी पूरी वीडियो को एडिट कर पाओगे, ठीक है। वीडियो मेरी एडिट हो चुकी है। अब मुझे यहाँ पर क्या करना है, छोटा सा टेक्स्ट लिखना है, क्योंकि मुझे क्या करना है, जो भी बंदा मेरी वीडियो को देखेगा उससे मुझे अपने प्रोडक्ट परचेज करवाना है। तो उस केस में मैं यहाँ पर टेक्स्ट का यूज करूंगा। टेक्स्ट का यहाँ पर क्लिक कर दिया, सब हेडिंग ले लिया और यहाँ पर क्या लिख दिया मैंने, Product link in description, product link लिख दो या फिर लिंक इन डिस्क्रिप्शन लिख दो, बेस्ट रहेगा, लिंक इन डिस्क्रिप्शन, ठीक है। इसको भी अगर आपको एडिट करना है तो उसके ऑप्शन भी आपको यहाँ पर मिल जाते हैं, बड़ा करना है बड़ा कर लो, ठीक है। इसको मैं क्या कर देता हूँ, बोल्ड कर देता हूँ, कलर मैं इसका रख देता हूँ रेड, और इफेक्ट्स में इसको ये वाला इफेक्ट डाल देते हैं, थोड़ा साइज बढ़ा देते हैं और इसको थोड़ा इसको थोड़ा सा यहाँ पर एडजस्ट कर देते हैं क्योंकि व्हाइट के अंदर अच्छा दिख रहा है ना, और ताकि ये लोगों की अटेंशन में भी चला जाए। उसके बाद मुझे क्या करना है, डाउनलोड के ऊपर क्लिक करना है एंड उसके बाद इस वीडियो को मुझे यहाँ से डाउनलोड कर लेना है, ठीक है। तो यहाँ पर हम क्या करेंगे, इसके ऊपर क्लिक करेंगे और डाउनलोड पे क्लिक कर देंगे। जैसे मैं इसके ऊपर डाउनलोड के ऊपर क्लिक करूंगा, मेरी वीडियो क्या हो जाएगी, यहाँ पर डाउनलोड हो जाएगी। अब डाउनलोड होने के बाद आपको किस तरीके से इसको Facebook Reels के ऊपर अपलोड करना है, कैसे अपना डिस्क्रिप्शन लिखना है, कैसे हैशटैग्स लगाने, कैसे आपको अपना एफिलिएट लिंक लगाना है, उसका प्रोसेस मैं आपको डिटेल में समझाता हूँ। सो फ्रेंड्स, हमने अपना स्टेप नंबर वन और स्टेप नंबर टू कंप्लीट कर लिया है। अब हमारा आता है स्टेप नंबर थ्री, जिसके अंदर हम क्या करेंगे, अपने Facebook Reels के अंदर अपनी वीडियो को अपलोड करेंगे। इसके लिए आपको क्या करना है, Facebook के ऊपर क्लिक कर देना है। देन उसके बाद आपको क्या करना है, यहाँ पर आपको रील का ऑप्शन नजर आएगा, इसके ऊपर क्लिक कर दे। रील के ऑप्शन के ऊपर क्लिक करने के बाद आपको इमेज के ऑप्शन के ऊपर क्लिक करना है और यहाँ से अपनी वीडियो को सेलेक्ट कर लेना है। अगर आप इसको कस्टमाइज करना चाहते हैं, आप इसके अंदर ऑडियो लगाना चाहते हैं, टेक्स्ट लगाना चाहते हैं, ट्रिम करना चाहते हैं, स्टिकर लगाना चाहते हैं, तो उस केस में आप यहाँ पर यह भी लगा सकते हैं। उसके बाद आपको नेक्स्ट के ऊपर क्लिक कर देना है और नेक्स्ट के ऊपर क्लिक करने के बाद आपके पास ऑप्शन आता है राइट ए डिस्क्रिप्शन। तो यहाँ पर आपको क्या करना है, एक अमेजिंग सा डिस्क्रिप्शन लिखना है। अमेजिंग सा डिस्क्रिप्शन इसलिए लिखना है ताकि बंदा इसके ऊपर क्लिक करे। और उसके बाद हम क्या करेंगे, यहाँ पर अपना एफिलिएट लिंक लगा देंगे। तो यहाँ पर मैं क्या करता हूँ, डैश के ऊपर क्लिक कर देता हूँ। देन उसके बाद अपना एफिलिएट लिंक यहाँ से मैं कॉपी कर लेता हूँ। तो वन सेकेंड, मेरा एफिलिएट लिंक ये रहा, तो मैंने इसे कॉपी कर लिया है। वापस चला गया मैं Facebook के ऊपर और यहाँ पर मैंने क्या कर दिया, इस एफिलिएट लिंक को पेस्ट कर दिया। इसके बाद मुझे यहाँ पर क्या करना है, अपने कुछ हैशटैग लगाने हैं ताकि मेरी वीडियो की रीच मिले। तो उसके मैं क्या करूंगा, यहाँ पर हैशटैग टाइप करूंगा और यहाँ पर टाइप कर दूंगा डॉग। तो आप देख सकते हैं यहाँ पर आपको बहुत सारे सजेशन मिल जाएंगे। तो आपको उनको क्या करना है, चूज करते रहना है, हैशटैग लगाना है। ऐसे करके आपको चार से पांच यहाँ पर हैशटैग लगा लेने हैं, डॉग क्यूट। तो देखते हैं यहाँ पर ये आ चुका मेरे पास एक हैशटैग, फिर लगा देता हूँ फनी डॉग। तो यहाँ पर मेरे पास बहुत सारी हैशटैग्स आ चुके हैं। ऐसा करके आपको क्या करना है, बहुत सारे हैशटैग्स यहाँ पर लगा लेने हैं, ठीक है। तो ऐसा आपने क्या कर लिया, यहाँ पर बहुत सारे हैशटैग लगा लिए और हैशटैग लगाने के बाद आपको क्या करना है, शेयर रील, इसके ऊपर क्लिक कर देना है। जैसे आप इसके ऊपर क्लिक करेंगे तो कुछ सेकंड में क्या हो जाएगी, आपकी रील Facebook Reels के ऊपर अपलोड हो जाएगी। और जैसे कि मैंने आपको शुरू में बताया, इसकी रीच बहुत ही ज्यादा है। अगर आप इसके ऊपर रेगुलर चार से पांच रील्स को अपलोड करते हैं और एक महीने तक रील को अपलोड करते हैं, तो मैं आपको पक्का कह रहा हूं कि अगर ऐसा करते हैं तो आपकी एक ना एक वीडियो वायरल हो जाएगी। और जैसे ही आपकी वीडियो वायरल होगी तो आपको वहां से अच्छी खासी अर्निंग हो सकती है, क्योंकि एफिलिएट मार्केटिंग करने का सबसे बेस्ट तरीका है रील को अपलोड करना। अब देखो इसके अंदर एक बेनिफिट और मिलता है आपको। जैसे मैं अपनी इस प्रोफाइल के ऊपर क्लिक करता हूं तो यहाँ पर मैं आपको दिखाता हूं, मैंने एक वीडियो और अपलोड कर रखी थी, कल अपलोड की थी उसके अंदर। तो जैसे मैं इस वीडियो को यहाँ पर ओपन करता हूँ, एक सेकंड मैं इसको क्या करता हूँ, तो यहाँ पर आप देख सकते हैं, अगर आप Facebook Reels के ऊपर अपने वीडियो को अपलोड करते हैं और आप जो डिस्क्रिप्शन लिखते हैं तो वो यहाँ पर साफ विजुअल होता है, है ना।
आपको यह वाली प्लेलिस्ट जिसका नाम क्या है Instagram ऐप।
तो ये बेनिफिट है। यूट्यूब शॉर्ट्स के अंदर आपका डिस्क्रिप्शन विजुअल होता नहीं है और नहीं, और इंस्टाग्राम रील के अंदर आप अपने डिस्क्रिप्शन के अंदर अपना लिंक दे नहीं सकते हैं, परंतु आप Facebook Reel के अंदर अपना लिंक भी दे सकते हैं और वो लिंक आपको यहाँ पर विजुअल भी हो जाएगा। तो इसलिए मैं आपको रिकमेंड करूंगा, आपको क्या करना चाहिए, यहाँ पर अपनी Facebook Reel का यूज करके आपको एफिलिएट मार्केटिंग करना चाहिए। मेरी नई वाली रील जो क्या अपलोड हो चुकी है, तो मैं एक बार इस पर क्लिक करता हूँ तो आप देख सकते हैं मेरा यहाँ पर लिंक साफ नजर आ रहा है। देखो ये लिंक साफ नजर आ रहा है। कोई बंदा इसके ऊपर जैसे क्लिक करेगा वो सीधा कहाँ चला जाएगा, मेरे एफिलिएट पेज के ऊपर चला जाएगा। तो इसलिए आपको क्या करना है, Facebook Reel की मदद से एफिलिएट मार्केटिंग करनी है और अच्छी खासी अर्निंग करनी है। तो दोस्तों अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज चैनल को शेयर और सब्सक्राइब करें, बस को लाइक करना ना भूलें। धन्यवाद। जय भारत, जय हिंद।